नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं हाउस होल्ड सर्वे 2023-24। अभी का जो सत्र चल रहा है उसमें जो नए एडमिशन होने वाले हैं उनके लिए एडमिशन लायक बालकों का सर्वे करना होगा, घर घर जाकर डोर टू डोर सर्वे करना होगा। इसके लिए नए प्रपत्र जारी हो चुके हैं और उन प्रपत्रों में हमको कौन-कौन सी सूचना जो शिक्षक साथी इकट्ठी करेंगे, ये सूचना लेकर हम आपके सामने उपस्थित हुए हैं। इन प्रपत्रों को आप यदि डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और वहां से जो प्रपत्र है उनकी पीडीएफ ले सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं कौन-कौन से प्रपत्र है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि प्रवेशोत्सव कार्यक्रम के अंतर्गत हाउस होल्ड सर्वे प्रपत्र एक, सबसे पहले ये प्रपत्र हमको भरना है। तो इसमें सबसे ऊपर आपको जिला लिख देना है, जिले के बाद में ग्राम और वार्ड जो आपको अलॉट किया गया है, ब्लॉक का नाम, सर्वे का दिनांक। अभी सर्वे के आदेश नहीं हुए हैं, उससे पहले ही हमने ये वीडियो बना दिया है। सीआरसी विद्यालय का नाम जो नोडल विद्यालय आपका है, विद्यालय का नाम जिसे उस ग्राम पंचायत या फिर वार्ड की जिम्मेदारी दी गई है। तो ये तो सूचना है ऊपर की। ये पृष्ठ एक है, इसका अगला पृष्ठ अभी हम थोड़ी देर में बताएंगे। यहाँ पर आप एल तक कॉलम है वो देख सकते हैं। सबसे पहले क्रम संख्या दी गई है, इसके बाद में आप जो बी पॉइंट है वहाँ आप ग्राम पंचायत का नाम लिखेंगे, नगर पालिका यदि है उसका नाम लिखेंगे, फिर वार्ड आप लिखेंगे, हैबिटेशन या रहवास जहाँ पर वो परिवार रह रहा है उस स्थान का नाम आपको लिखना होगा डी वाले पॉइंट पे। बालक बालिका का नाम, जिस बालक बालिका को आपने सर्वे में पाया है उसका नाम यहाँ आएगा, अभिभावक का या संरक्षक का नाम आएगा जिसके पास वो रह रहा है, माता का नाम लिख देंगे, जन्म दिनांक लिख देंगे।
आयु, तो यहाँ आयु का आधार आपको ले लेना है एक जुलाई, या फिर ज़्यादा बात करें तो आयु के आधार की यहाँ अब तक कोई गाइडलाइन नहीं आई है, तो आप एक जुलाई से भी मान सकते हैं कि एक जुलाई को बालक कितने साल का हो जाएगा। उसके बाद में लिंग है, वर्ग है और प्रवेशित कक्षा है। तो यहाँ तक ये पृष्ठ एक है वो कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद में हम बात करेंगे पृष्ठ दो की। पृष्ठ दो में आपके साथ ने यहाँ आधार की स्थिति है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ साथियों यहाँ ये दे रखी है, यदि आधार कार्ड बना हुआ है तो आप हाँ लिखेंगे, अदरवाइज नो लिखेंगे। यदि आप हाँ लिखेंगे तो आपको आधार कार्ड नंबर मेंशन करना होगा। उसके बाद में जो शैक्षिक स्थिति है, अनामांकित है, ड्रॉप आउट है, या फिर जो कौन सी कक्षा से ड्रॉप आउट हुआ है वो कक्षा आपको देनी पड़ेगी। अनामांकित है तो कोई दिक्कत नहीं है, ड्रॉप आउट यदि है तो उसकी कक्षा भी आपको मेंशन करनी होगी। उसके बाद में यदि अनामांकित या फिर ड्रॉप आउट है तो परिशिष्ट एक के हिसाब से उसका क्रमांक भरें, कारण भरें। तो ड्रॉप आउट का कारण यहाँ पर भरना होगा। उसके आगे जो कॉलम है, विशेष ध्यान देने योग्य परिवारों के जो बच्चे हैं उनका यहाँ पर आपको मार्क करना होगा। विशेष आवश्यकता वाले बच्चे यदि हैं तो आपको उनकी भी एंट्री करनी होगी। साथ ही आप हल्का सा उनकी जो कैटेगरी है, कैटेगरी के संबंध में हमने एक अलग से वीडियो बनाया है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी दिया गया है, तो आप उसको देख के जो बालक है उनकी कैटेगरी निर्धारित कर सकते हैं, या फिर जो साथी जो समावेशी शिक्षा की ट्रेनिंग लिए हुए हैं वो कैटेगरी का निर्धारण करके इसमें डाल सकते हैं। यदि निजी विद्यालय से आने वाला बच्चा है तो उसका यहाँ पर ब्यौरा देना है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, यदि हाँ है तो उसका विद्यालय का नाम और पता यहाँ पर लिखना है। चाहे तो आप ऐसा नंबर भी यहाँ मेंशन करते हैं, कर सकते हैं। और सबसे लास्ट में जो कॉलम है हमारे पास, अभिभावक का मोबाइल नंबर या फिर संरक्षक का मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर उनका लिखना है कि जब शिक्षक साथी डोर टू डोर सर्वे कर रहे हैं और वहाँ उस परिवार के पास जाते हैं तो जो परिवार का मुखिया मिलता है उसके मोबाइल नंबर यहाँ पर आप मेंशन करें, या फिर जो मोबाइल नंबर वो उपलब्ध करवाए वो मोबाइल नंबर यहाँ मेंशन करें। तो साथियों ये हो गई प्रपत्र एक की कंप्लीट बात। अब जो दूसरा प्रपत्र है उसकी बात कर लेते हैं।
तो साथियों, इस प्रपत्र में हमने काफ़ी कुछ अपडेट यहाँ पर आपको पहले से ही किया हुआ मिलेगा। पहले ये सूचना अपडेट नहीं थी, इस बार ये सूचना अपडेट करके दी है। तो इससे शिक्षक साथियों को काफ़ी हद तक एंट्री करने में सरलता महसूस होगी, सहज महसूस होगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं जो प्रपत्र की एंट्री है उनमें जो पीओ विद्यालय है उसका नाम, उसके बाद में जो सर्वे करता है विद्यालय उसका नाम यहाँ आ जाएगा, जो पंचायत है उसका नाम यहाँ आ जाएगा, प्रभारी शिक्षक जिसको पंचायत अलॉट की गई है उसका नाम यहाँ आ जाएगा। पृष्ठ संख्या, यदि एक से ज़्यादा पृष्ठ आपने काम में लिए हैं तो आपको एक दो तीन चार पाँच नंबर यहाँ डालने होंगे। वार्ड नंबर, जिस भी वार्ड का आपने सर्वे किया है वो वार्ड नंबर यहाँ पर आपको डालना होगा। उसके बाद में एंट्री की बात कर लेते हैं तो क्रम संख्या यहाँ डाल देनी है, परिवार के मुखिया का नाम यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद में जीरो से लेके अठारह वर्ष तक के बालक बालिकाओं के नाम यहाँ आपको देने हैं। साथियों, ये प्रपत्र आपको ज़्यादा मात्रा में कॉपी करवाने पड़ेंगे, क्योंकि मान लेते हैं कोई अभिभावक है उसके पाँच या छः बच्चे हैं तो आपको सारे के सारे जो जीरो से अठारह के रेंज में आएंगे उनके नाम यहाँ मेंशन करने पड़ेंगे। पिता का नाम आपको लिख देना है, वर्ग आपको यहाँ डाल देना है, S C O B C general या माइनॉरिटी जो भी है। आयु वर्ष यहाँ डाल देना है, मेल या फीमेल की स्थिति बता देनी है, नामांकन की स्थिति बता देनी है, अध्ययनरत है या ड्रॉप आउट है, ड्रॉप आउट यदि है तो कौन सी कक्षा से ड्रॉप आउट है वो चीज़ आपको यहाँ बतानी पड़ेगी। उसके बाद में नामांकित या ड्रॉप आउट है तो संस्था का नाम भी आपको लिखना पड़ेगा, राजकीय है, निजी है या फिर आंगनबाड़ी से ड्रॉप आउट है। उसके बाद में आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रेन की बात करेंगे तो आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रेन किस कारण से हैं, दिव्यांगता है, पलायन है या फिर आर्थिक कारण है या फिर अदर कोई है, तो वो सारा का सारा आपको मेंशन करना पड़ेगा। ये प्रपत्र बनाया गया है जीरो से लेके अट्ठारह वर्ष तक के जो बालक बालिका है उनका सर्वे करने के लिए। तो इस प्रपत्र में आपको सहजता महसूस होगी क्योंकि दो चार एंट्री है वो इसमें पहले से ही कर रखी है। नीचे आपको जो सर्वे करता है उसके सिग्नेचर हो जाएंगे। तो ये सारी की सारी जानकारी मैंने आपको सर्वे के बारे में दी।
आगे जैसे ही निर्देश आते हैं या फिर निर्देशों में कोई बदलाव होता है तो जो राजकीय निर्देश हैं वो हमको फॉलो करने होंगे। जैसे ही सर्वे के बारे में कोई अन्य सूचना आएगी तो उस सूचना को हम आपको वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर दें। और ये जो प्रपत्र मैंने आपको बताए हैं उनकी जो पीडीएफ आप यदि लेना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें, जिससे कि ये आपको प्रपत्र मिल सके। तो साथियों, मिलते हैं आपसे एक नई जानकारी के साथ।